अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं chane ka salan, चने की ग्रेवी। बहुत ही मज़ेदार, चटपटी, मज़ेदार बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए सबसे पहले तो ये है एक कप चने ब्राउन वाले। इसे मैंने पिछली रात को पहले तो दो तीन पानी से धो लिया और साफ पानी में ढक कर भिगाने रख दिया था, बाहर ही रखा था। जब तकरीबन 200 ग्राम होंगे ये अप्रॉक्सीमेटली। कुकर का चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। थोड़ा सा तेल डाल दें, एक तेज पत्ता, एक डांडी दालचीनी की और आधा छोटे चाय का चम्मच साबुत जीरा डाल दें। इसे तड़तड़ा जाने दीजिए तेल में। जब तड़तड़ा जाए तो एक मीडियम साइज़ की प्याज डाल दें और उसे फ्राई करें। तब तक फ्राई करें जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती, ज़्यादा डार्क मत नहीं कीजिएगा। जब प्याज लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। इसे एक बार चला लीजिए और यहाँ साइड पर मैंने टमाटर रखे हैं, मैं वो डाल देती हूँ। ये दो टमाटर हैं मीडियम साइज़ के, छील निकाल लिया और बारीक काट लिया है। इसे मिक्स कर लीजिए। इसमें डाल दीजिए चुटकी भर नमक और आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर। एक बार चला लीजिए और स्लो आंच करके इसे ढक कर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक ये जो टमाटर है ना ये नम नहीं हो जाते और घुल नहीं जाते थोड़े बहुत, तब तक। चलिए दो चार मिनट हो चुकी है, आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे भून चुके हैं और एकदम देख सकते हैं मशी हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ तीन छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर। अच्छा, मुझे थोड़ा सा ग्रेवी है ना पतली अच्छी लगती है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा गाढ़ी चाहिए तो चार या पाँच टेबलस्पून धनिया पाउडर डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने सवा से डेढ़ छोटा चाय का चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, कश्मीरी वाला। आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। और वन फोर्थ कप पानी डाल दीजिए, एक बार चला लीजिए और ढक कर इसे पकने दीजिए स्लो आंच पर। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता और मसाला भून जाएगा। चलिए तीन चार मिनट हो चुकी है, आप देख सकते हैं मसाला भून चुका है और तेल छूट चुका है। तो अब मैं ये जो साइड पर चने थे उन सबको नितार कर इसमें डाल दीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और उसे चला लीजिए और उसे मीडियम आंच कर दीजिए और तकरीबन दो मिनट तक मसाले के अंदर चनों को भूनिए। बार बार चलाते रहे कि हमारा जो मसाला है नीचे चिपके ना। इसी दरमियान में नमक भी डाल दीजिए, क्योंकि हमने नमक बराबर से तो डाला ही नहीं ना अभी आगे ये जो इसके भाग का, हमारे चने के भाग का, तो डाल दीजिए और चलाते रहिए। जब दो मिनट हो जाए तो आप चाहे तो दो कप पानी डालें या फिर मेरी तरह ढाई कप पानी डालें। मैं ढाई कप डाल रही हूँ क्योंकि मुझे हल्का पतला शोरबा अच्छा लगता है। जब ढाई कप पानी डाल दें तो ढक्कन लगा दें, इसका रबड़ भी लगा दीजिएगा, हाँ, और लगाकर ढक्कन लगाकर चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और तीन चार सीटी खिला लीजिए फास्ट आंच पर। जब तीन चार सीटी हो जाए तो स्लो आंच करके पंद्रह मिनट इसे स्लो पर रहने दीजिए।
जब स्लो आंच पर 15 मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और एकदम कम्प्लीटली ठंडा हो जाने दीजिए। प्रेशर पूरा निकल जाए तो फिर खोल लीजिए और चेक कर लीजिए कि आपके ये चने हो गए कि नहीं। ये देखिए मेरे तो एकदम परफेक्टली हो गए। अगर आपके नहीं हुए हो तो थोड़ा पानी डालकर फिर से फास्ट आंच पर दो चार सीटी खिलाने रख दीजिए, तब तक पकाए जब तक गल नहीं जाते। चलिए मैं चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर देती हूँ और अब इसे चटपटा बनाने के लिए यहाँ मैं डाल देती हूँ डेढ़ टेबल स्पून जितना इमली का गूदा, यानी कि इमली का पल्प जो हम कहते हैं, और इसे डालकर एक बार चला लीजिए। और चूल्हा मैं कर देती हूँ स्लो आंच। नमक भी मुझे थोड़ा चख लेती हूँ, कम लग रहा है तो यहाँ थोड़ा सा नमक भी एडजस्ट कर लेती हूँ और इसे एक बार चलाकर इसे स्लो आंच कर कर ढककर तकरीबन तीन चार मिनट पे मैं दम पे पकने देती हूँ, सो दैट जो इमली डाली है वो भी थोड़ी सी इन्फ्यूज़ हो ना, लेकिन रबड़ निकाल कर ढाकिएगा। हाँ चलिए तीन चार मिनट हो गई है, चूल्हा मैं कर देती हूँ बंद। मुझे ग्रेवी एकदम परफेक्ट लग रही है तो मैंने चूल्हा तो बंद कर दिया है, लेकिन खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल देती हूँ, यानी कि हरा धनिया, और इसे गर्मा गर्म प्याले में निकाल लेती हूँ। अच्छा अगर आपको कम लग रही है ग्रेवी तो आप वन फोर्थ या आधे कप जितना पानी गर्म करके ये वाली ग्रेवी के अंदर डाल दें, इसका चूल्हा चालू कर दीजिए और स्लो आंच पर ढककर चार पाँच मिनट पकने दीजिए दम पर। तब तक पकाए जब तक थोड़ा तेल नहीं ऊपर आ जाता, उसके बाद बंद कीजिएगा और फिर निकाल लीजिएगा। चलिए मैंने निकाल लिया और निकालने के बाद फिर से मैं थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल देती हूँ। लाल मिर्ची का पाउडर और धनिया का पाउडर अपने स्वाद अनुसार डालें। यहाँ पर मैंने डेढ़ से दो टेबल स्पून इमली का गूदा डाला है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो ये बन गया हमारा गर्मा गर्म झटपट चटपटा सा chane ka salan रेडी है।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आप ये recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। recipe अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए ये वाले वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ये वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।